कि विड़ा आजम 11 का मैथ शू करने जा रहे हैं एक बार पढ़ा दिया है वैसे तुम्हें थोड़ा सा क्लास में लेकिन वीडियो की वैसे इसे दुबारा पढ़ा दिने कल पढ़ाया था फरसों कल तुम्हारा पहला चैप्टर है समुच्य क्या है इसको इंग्लिश में कहते हैं समुच्य के बारे में थोड़ा सा पढ़ लिए आता है थोड़ा फिर दुबारा देख लेता है समुच्य क्या होता है वैल दिफाइंग कलेक्शन अफ अब्जेक्स इसकोर्ड या हिंदी में अगर लिखना चाहे तो क्या लिखेंगे वस्तुओं के सुपरिभाशित समुच्य को समुच्य को अब लिखना है याम समुच्य की जगे हम एक शब्द प्रयोग करेंगे क्या संग्र है समुच्य क्यों नहीं प्रयोग कर रहा है क्योंकि गड़त की भाशा में समुच्य कहानी है समुच्य कुछ अलगी होता है जो कि आप जब गयरा करोगे तब आपको पढ़ने को मिलेगा कि समुच्य क्या कहते हैं समुच्य कहते तो समुच्य क्या होता है वस्तुओं का सुपरिभाशित संग्र है वस्तुओं हम सभी जानते हैं क्या क्या होती है पंका घरी फोन कैमरा यह सब क्या है वस्तुओं यहां बात हो रही है किसकी सुपरिभाशित संग्र है वैल डिफाइन कलेक्शन यहां वैल डिफाइन लिया सुपरिभाशित का मतलब क्या है परिभाश इत्माने जिसकी परिभाशा अच्छे से डी जा सके जैसे कि हम बात करते हैं हम बात करते हैं मान लोग कि तुम लोगों के सामने एक अचानक कोई बरासा सार आ जाए ना वो आके ख़रा हो जाए तो तुम क्या करोगे भाग जायोगे लेकिन कुछ देशों में, जैसे कि money हो गया, वहाँ बुल फाइटिंग या बुल रेसिंग, यह क्या हैї एक खेल यह वहां By लॉग इनके सामने जाके खरेह ओ जाते हैं और लाल कपड़ा लेके और उनके सामने उनके सामने करते तो एक बैल या सार एक खतरनाक जानवर है क्या खतरनाक होना सुपड़िभाशित है मैं बाइक चला रहा हूं मेरी बाइक की स्पीड जो मैक्सम होती है वो साथ है सकतर लेकिन एक लड़का जिसमें अभी नहीं नहीं गारी चलाना सीखा है उसके पास बहुत बहुत बाइक है स्पोर्ट बाइक है वो कितनी चलाएगा स्वया 110 क्या उसके लिए स्वया 110 कोई खत करना खोना सुपरिभाशित नहीं है ऐसा एक आदमी बंदू लेकर भूंग रहा है वो खतरनाक इंसान है उसके आसपास नहीं रहना चाहिए लेकिन फौज में सब लोग यही काम कर रहा है यहां लड़ाईयां होती है वालने के खड़े क्या सुपरिभाशित है वो व्यक्त रहती दर रहती घटनाएं या कोई भी बस्तू या कोई भी परिभाशा कोई भी एक कहा जा सकता है आप किसी भी एक स्टेटमेंट की बात करो वह चेंज हो सकती है इस तरीकी चेंगे खतरनाक होना वह स्टेटमेंट हर जगह रहती दर रहती बदल सकता है जैसे की बात करी इंगलिश लोग धिया है ? economists, English English एक भौत tough subject है उसको बोलने में बहृत दिक्रत होती है . लेकिन आप कीज ये गयिसा पुल है , जमिदा हैम कि खुछ संग्रीय है ? जैसे कि मुन्षी प्रेम चंत के लिख खे ओए मुपन्यास का संग्र Спodis यह well defined है मुशी प्रेम चन्न ने जितने भी पन्यास लिखे होंगे वो सब मानेंगे कि हाँ या तो मुशी प्रेम चन्न ने लिखे हैं या नहीं लिखे हैं जैसे बात की जाए गोदान की गोदान मुशी प्रेम चन्न ने लिखा है जितने भी लोग इस बात को जानते हैं कि गोदान किसमे लिखा है तो क्या वो इसके बारे में अलग-अलग राय दे सकते हैं क्या दे सकते हैं नहीं दे सकते क्योंकि सभी को पता है वो मुशी पेमजंद का लिखा हुआ है अगर मुशी प्रिम्चंद के लखे लुए उपन्यासों की बात करें, तो वह कैसा हो गया, सुपरिभाशत हो. ऐसा संग्रह जिसके बारे में सबीद लोग एक मत हों. अगर अलग-अलग मत हैं, तो सुपरिभाशत नहीं है, अगर एक ही मत है, तो सुपरिभाशत है. तो well defined collection, जिसकी परवार्चा अच्छे से दी जासे है, जैसे कि उधारन के लिए मैं भी बता दिया मुशी पिमचन के लिखे वे पंद्यासो का संगर है, अब बात आती है कि हमें मुशी पिमचन के लिखे वे पंद्यासो का संगर है तो मिल गया, यह कि collection मिल गया, किसी भी set का अब जब वो सेट का कलेक्शन हमें मिल गया तो उसको लिखते किस तरी कैसे हैं फिर तो यह याद रखेंगे समुच्चे को सदेम अंग्रेजी वर्ड माला के कैपिटल लेटर से डिनूट किया राता है किसे निरूपे करते हैं अंग्रेजी वर्ड माला के इनसे हम किसी भी समुच्चे को निरूपे करते हैं अब जैसे कि हम एक समुच्चे की बात करते हैं वो समुच्चे है एसे हमने उसको निरूपे किया में की बीच में की प्रकृत का संग्रे और इसको लिखनाना है तो लेकिन किसी भी सैट को रिपरेजेंट करने के नो तरीके होते हैं कितने तरीके होते हैं पहला रोष्टर विधी और दूसरी इसको कहते हैं सेट बिल्डर समुच्चे निर्मार विधी समुच्चे निर्मार विधी का एक नाव और भी है गुर विधी ऐसे ही रोष्टर विधी का एक नाव और भी है तारिका विधी ठीक है दो याम ने एक बात और की थी वैल दिफाइंड कलेक्शन और अब्जेक्ट यह जो अब्जेक्ट होते हैं न समुच्चे की भाषा में इनी को कहा जाता है अवियव या फिर इंग्लिश में बोल देता है एलिमेंट जोस्टर विधी में किसी भी समुच्चे को मजला कोश्टक में उसके अवियवोओ को कौमा लगा लगाके लिध्दे जैसे कि अभी हमने एक एग्जामपल लिया एक समुच्चे जिसमें कहा से कहा तकी संख्या लें एक से लेके दस की त्रक्रतिक संख्या लें तो क्या बने रहा हैं एक कौमा यही तो आरही है कुन सी विदी है जोष्टर विदीया काल गवी इसमें हमने सभी संक्या सभी अवेवों को क्या लिख दिया कौमा लगा लगा के लिख दिया समुच्चन निर्मार विदी में ये काम नहीं किया राता उसमें हम उसके गुर को लिख देते हैं उसकी क्या खासियत है जैसे इसी की बात करते हैं यहां लिखते हैं A बराबर X X क्या है यहां पर X इस प्रकार है इसको क्या बोलता है X is such that क्या बोलता है X is such that X इस प्रकार है कि X1 11 से छोटी प्लाक्रतिक संख्या है X1 11 से छोटी क्या है प्लाक्रतिक संख्या यहां हमने क्या लिख दी इसकी खासियत लिख दी और यह दोनों सेट क्या से है समान है determination थैं आप ख+. आसान था ये अव्यव थे यहां पर भी यही इसके अव्यव है तो अव्यव, को निरूपित the street करने का अफकर होता है जैसे कि आपको बताना है कि कोई भी अव्यव किसी समुच्चे का भाग है अत्वा नहीं तो उसके लिए हम एक चिन्द का प्रयोग करते हैं जिसको Epsilon बूला जाता है वैसे तो क्या बोलते है Epsilon इस चिन्द का नाम क्या है Epsilon लेकिन इसको किस तरीके से लिखते हैं जैसे इस समुच्चे की बात करें क्या दो इस समुच्चे का अवयव है तो हम लिख देंगे दो Epsilon A इसको पढ़ते कैसे हैं दो समुच्चे A का अवयव है English में क्या कहते देते हैं 2 is the element of A या फिर इसको ऐसे भी बोल देता है 2 belongs to A 2 A से सम्बंधित या 2 A का अवयव जब 25 इसका अवयव है तो इसको कैसे लिख देंगे इसको लिख देंगे 25 और यह अवयव वाला चिंद बनाया और इसको क्या कर दिया कात दिया समझ में आा गया समच़्े वारे मैं समच़्े क्या होता है बस्तौं के सुपरवासे सम्वू को कहते हैं समच्च परवाश्य अच्छी से दी जा सके सबी लोग जो इसके वारे में बात करें सब एक मत ओं दूसरा उसको दर्शादे किस्से हैं अंग्रेजी बर्माला के कैपिटल लेटर से अगला उसको दर्शाने के तरीके कितने हैं दो रोष्टर विधी और समुच्चनिरमार विधी रोष्टर विधी तालिका विधी में क्या गरते हैं अब यब ओको कॉमा लगा लगा के लिख देते हैं और समुच्चनिरमार विधी में क्या गहते हैं उसके खासिएत को लिख देते हैं इस तरीकों से एक सटैट एक जो भी उसकी खासियत है ठीक है अगर कोई भी एक ऑब्जेक्ट या अवियाब किसी समच्चे में हो तो इसे कैसे लग देते हैं यह चिंद्वना की जिसको एप्साइलन बोला जाता है और अगर नहीं हो तो उसे काट देते हैं आगया समझ फड़ावर नूट कर लो इसे